हेलो एवरीवन, मैं एडवोकेट कीर्ति भारद्वाज आज आपका आपके अपने YouTube channel Bhardwaj law academy में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने Rajasthan JLO की जो हमने सीरीज स्टार्ट की थी उसमें evidence से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस या इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आई हूँ। अगर आपको आपके चैनल पर आ रही वीडियोस पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें, जिसका जवाब हम एज सुन एज पॉसिबल देने की कोशिश करेंगे। तो without wasting the time, let's start discussing today's video. Let's start discussing today's important evidence. अगर आपको आपके चैनल पर आ रही वीडियोस के हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो क्या करना है, telegram ग्रुप को ज्वाइन करना है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। आप वहां से फ्री पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। So let's start discussing the evidence act. Evidence की अगर मैं बात करूं, इंडियन एविडेंस एक्ट 1872 का एक्ट है। इन्फोर्समेंट डेट आई थी फर्स्ट सितंबर 1872। लेटेस्ट अमेंडमेंट यूँ तो बहुत सारी हैं, लेकिन जिसने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था वो थी 21 अप्रैल 2018, 2013, 2009। ये कुछ अमेंडमेंट्स ऐसी हैं जिन्होंने एविडेंस एक्ट में एक बेहतरीन बदलाव किया था और समय के साथ सिचुएशंस के साथ डील करने के लिए ये लॉ बेसिकली बनाया गया था। ड्राफ्ट किया गया था जो है जेम्स स्टीफनसन के द्वारा। जेन it is a lex fori. दो टर्म्स होती हैं लेक्स फॉराई, एक होती है लेक्स लोकाई। तो ये लेक्स फॉराई का मतलब होता है लॉ ऑफ फॉरम और लेक्स लोकाई का मतलब होता है लॉ ऑफ द लैंड। तो ये क्योंकि ये कोर्ट के ऊपर का लॉ है, कोर्ट टू कोर्ट डिपेंड करता है, तो it is a lex fori. क्या है ये? लेक्स फॉराई है। जेम्स स्टीफनसन कर लीजिएगा इधर। ये हर जुडिशियल प्रोसीडिंग्स पर अप्लाई करता है। It applies on every judicial proceeding. कुछ प्रोविजंस इसमें सब्सटैंटिव है, कुछ प्रोसीजरल है, तो ये दोनों का मिक्सचर होते हुए it is a adjective law, जो कि सब्सटैंटिव और प्रोसीजरल का मिक्सचर है। एप्लीकेबिलिटी की अगर मैं बात करूं तो ये पूरे देश पर अप्लाई करता है, including J and K after the amendment of article 370 2019 में जो संशोधन किया गया, जो कि 370 का जो स्पेशल स्टेटस था जम्मू कश्मीर का, वो अब खंडित होकर जम्मू कश्मीर पर भी अब हमारे हिंदुस्तान के ही लॉज एप्लीकेबल करते हैं। नेक्स्ट बात आते हैं कि आर्बिट्रेशन एक्ट पर। अब ये बात करते हैं कि ये कहाँ पर अप्लाई नहीं करता है। ये आर्बिट्रेशन एक्ट पर अप्लाई नहीं करता है। आर्बिट्रेशन एक्ट के सेक्शन नंबर 19 को अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर क्लियर कट लिखा है कि भैया इंडियन एविडेंस एक्ट के प्रोविजंस जो है आर्बिट्रेशन पर नहीं अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर by the virtue of section 19 of arbitration act ये एप्लीकेबल नहीं होता है। अब बात करते हैं एफिडेविट की। एफिडेविट पर ये अप्लाई नहीं करता है। एफिडेविट की बात ऑर्डर 19 रूल 2 सीपीसी में क्लियर कट कहा गया है। एफिडेविट एक डीम्ड एविडेंस है, डीम्ड है एविडेंस जैसा है लेकिन एविडेंस नहीं है। Court martial convened under army, navy और एयरफोर्स उन पर नहीं लगते हैं क्योंकि ये उनके अपने रूल्स के हिसाब से रेगुलेट किया जाता है।
नेक्स्ट आते हैं सेक्शन नंबर थ्री की तरफ, इंटरप्रिटेशन को। कोर्ट की सबसे पहली डेफिनेशन हम डिस्कस करने वाले हैं। Court includes all the जजेस एंड मजिस्ट्रेट। कोर्ट की डेफिनेशन में हर वो जज और मजिस्ट्रेट आएगा except all the person except the arbitrator legally authorise to take evidence. Arbitrator जो होता है, जो कि एविडेंसेस लेने के लिए लीगली ऑथराइज्ड है, हर वो बंदा इसके अंदर इंक्लूड होगा, except all the person except arbitrator legally authorise to take evidence. मतलब आर्बिट्रेटर को छोड़ दीजिए, उसके अलावा हर वो बंदा जिसको कानूनी तौर पर एविडेंसेस लेने के लिए ऑथराइज किया गया है, तो वो बंदा कोर्ट की डेफिनेशन में आएगा। कोर्ट इंक्लूसिव डेफिनेशन है, मतलब जो इसमें दे रखा है उसके अलावा भी एक्स्ट्रा चीज़ें इसके अंदर आएंगी। एग्जाम्पल के तौर पर कुछ एग्जाम्पल्स हैं, इनको मार्क कर लीजिएगा। Commissioner appointed under C P C C R P C, court क्योंकि इनको लीगली ऑथराइज्ड है एविडेंस लेने के लिए। कलेक्टर, डिप्टी कलेक्टर की अगर मैं बात करूं, acting under land acquisition act, यहाँ पर स्पेसिफाई कर दिया गया भैया लैंड एक्विजिशन एक्ट क्यों, क्योंकि इनके पास ये कोर्ट नहीं है, क्योंकि इनके पास पावर नहीं है टू एडमिनिस्टर ऑन ओथ। तो आज की इस वीडियो को यहीं पर अंत करते हैं। अगर आपको Bhardwaj Law Academy के Rajasthan JLO and APO के क्रैश कोर्स के साथ जुड़ना है, जहां पर complete law plus language, live plus recorded lectures, hand written notes, weekly test, अगर मेंस कंडक्ट होता है तो मेंस का भी सिलेबस इसमें कवर अप कराया जाएगा। एक्सपर्ट फैकल्टी, अगर डेमो लेक्चर्स के साथ जुड़ना है तो आप हमें इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। नंबर है 8377032873। आप हमें कॉल या व्हाट्सअप करके जो है क्वेरी ले सकते हैं। और अगर आपको कोई भी किसी भी प्रकार की हेल्प चाहिए तो भी आप इस पे, आप मेरे स्टूडेंट हैं नहीं हैं कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अगर कोई भी नीड है आप हमें कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। Thank you, all the best. Jab tak कि नेक्स्ट वीडियो आए, चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। पढ़ते रहिए, साथ बनाए रखिए। Thank you.